नमस्कार मित्रों, मैं आचार्य Vinod Bhardwaj आपका स्वागत करता हूं। आज का यह खास कार्यक्रम, विशेष कार्यक्रम आपके जीवन में आरोग्यता देने वाला है। वैसे कहा गया है कि मनुष्य के जीवन में अगर रोग है तो सब कुछ है, लेकिन उसके लिए सब कुछ सूना सा लगता है। तो आज हम बात करेंगे एक ऐसे दिन की जिस दिन आरोग्यता प्राप्त होती है। साल में एक दिन आता है, वह दिन होता है शरद पूर्णिमा का। इसे रस पूर्णिमा भी कहा जाता है। इस दिन चंद्रमा पृथ्वी के अधिक सन्निकट होता है और सोलह कलाओं से युक्त होता है। वेदों ने भी कहा है, चंद्रमा मनसो जाता, अर्थात चंद्रमा मन का कारक होता है। जब वह पृथ्वी के नज़दीक होता है तो मनुष्य के मन पे, मनुष्य के शरीर पे, मनुष्य के जीवन शैली पे जबरदस्त प्रहार करता है, उसे सुख भी देता है। और कुछ कुछ ऐसे वैज्ञानिकों ने शोध किया है कि चंद्रमा जब जब पृथ्वी के सन्निकट आता है तो मनुष्य के जीवन में मानसिक दोष उत्पन्न हो जाते हैं। तो आज हम एक विशेष बात करेंगे कि कौन-कौन से रोग ऐसे हैं जो इस दिन ठीक किए जाते हैं एक विशेष विधि से खीर बना करके। मित्रों, इस कार्यक्रम को पूरा देखिएगा। यह कार्यक्रम निश्चित रूप से अमृत की वर्षा आपके जीवन में कराएगा। तो हम पहले आपको जानकारी देते हैं कि यदि आपके घर में, परिवार में किसी को भी यह बीमारियां हैं तो आप निश्चित रूप से इस दिन एक छोटा सा कार्य करके आरोग्यता को हासिल कर सकते हैं। जो भी व्यक्ति श्वास से संबंधित किसी भी तरह का रोग है उससे ग्रसित हैं, उनके लिए भी यह कार्यक्रम बेहद महत्वपूर्ण होने वाला है। मन की अशांति आज के समय में हर घर में देखी जा रही है। एक यह छोटा सा कार्य मन की अशांति को दूर करेगा, क्योंकि चंद्रमा शीतलता को देने वाला है। जो भी व्यक्ति अनिद्रा के शिकार है, नींद का ना आना समझो सभी रोगों का एक तरह से जन्म देना है। जिनको नींद ना आने की समस्या है वो भी इससे छुटकारा पा सकते हैं। अत्यधिक क्रोधी या छोटी-छोटी बात में बात में तिलमिला जाने वाला व्यक्ति भी आज इस कार्य को करेगा तो निश्चित रूप से लाभ को कमा सकता है। डिप्रेशन का शिकार जो भी व्यक्ति है उसके लिए तो आज का यह कार्यक्रम रामबाण साबित होने वाला है, क्योंकि आज हम बताएंगे इस अमृतदायिनी दिन में एक खीर बना करके और चंद्रमा की छांव में रख करके आप इन रोगों का शमन कर सकते हैं। मतलब ऐसी ऊर्जा चंद्रमा से उस खीर में आएगी कि आपके रोगों का अंत हो जाएगा। अब हम आपको जानकारी देते हैं खीर को कैसे बनाना है। खीर के लिए साबुत चावल लेना है, दूध लेना है, उसके साथ साथ आप गंगा जल लेंगे। धीमी आंच में शुद्ध कपड़ा पहन के जहां पे खीर बना रहे हैं उसे पानी से पोंछ दें, तब खीर बनाएं। लेकिन ध्यान रहे अल्युमिनियम और स्टील के बर्तन में खीर ना बनाएं, कुकर में भी खीर बिल्कुल ना बनाएं, नहीं तो खीर आपकी विकृत हो जाएगी, उसमें आप ये सब पुण्य नहीं आ पाएगा, मतलब चंद्रमा के गुण नहीं आ पाएंगे। इतना सब चीज़ ले करके हो सके तो आप छत पे या हो सके तो घर के बाहर, नहीं तो आप अपने किचन में ही खीर बनाएं। सबसे पहले आप गंगा जल पात्र में आप जो डाल दीजिए। हो सके तो आप चांदी के बर्तन में या मिट्टी के बर्तन में अगर इस खीर को आप बनाते हैं तो दिव्य औषधीय गुण इसमें और ज़्यादा आ जाएगा। धीमी आंच में खीर को आप बनाइए। बनाने के बाद जो मैंने टाइम बताया पाँच बज के ग्यारह मिनट मिनट आठ सेकंड के बाद से चार घंटे के बाद, मतलब कि आप नौ बजे के बाद से लेकर के बारह एक बजे रात्रि तक एक बड़ी थाली में आप पानी रखें और खीर भी गोल बर्तन में रखना है। ऐसा बर्तन हो कि पानी वाले बर्तन से छोटा हो, लेकिन ध्यान रखें कि पानी खीर में ना जाए, ऐसी व्यवस्था कर लें। इसके बाद सफ़ेद कपड़े से आप खीर को ढक दें। यदि आपके घर में व्यवस्था है कि पूरी रात तक खीर रखी रहे तो ठीक है, पूरी रात रख दें, अन्यथा आप एक बजे डेढ़ बजे उस खीर को ले आएं, ले आकर के मंदिर में रख दें। सुबह माता लक्ष्मी को अर्पण करें, अपने बड़े बुजुर्गों को खिला करके खुद खाएं। देखिए यह अमृतदायिनी खीर आपके समस्त रोगों को दूर करेगी। शास्त्रों में तो ऐसा भी कहा गया है, इस खीर को खाने से माता लक्ष्मी की कृपा होती है, व्यापार भी खूब चमकता है। मित्रों, इस कार्यक्रम में कहीं भी अगर आपको कोई चीज़ समझ में ना आई हो तो आप कमेंट बॉक्स में जाइएगा, लिखिएगा, हम आपके साथ में हैं, आपके प्रश्न का जवाब ज़रूर देने का प्रयास करेंगे। लेकिन आप हमारे यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, अपने मित्रों से भी सब्सक्राइब करवाएं, शेयर करें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।